आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So the question is कि uh, हमारे पास जो ऑप्शंस गिवन है चार, इसमें से मैक्सिमम वैल्यू electronegativity की किसकी है? तो अगर हम इन ऑप्शंस को देखें तो ये ऑप्शंस कैसे हैं? एक ही पीरियड के, एक ही ग्रुप के एलिमेंट्स है। देखो कार्बन, सिलिकॉन हमारा जो ग्रुप है वो फोर्टीन्थ ग्रुप है ये, ठीक है। फोर्टीन ग्रुप के कार्बन, सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम एंड टिन, ठीक है। तो मतलब ये ऑप्शन में हमें लाइन वाइज ही गिवन है, ग्रुप वाइज एक ही ग्रुप के एलिमेंट्स गिवन है। तो देखो अब हमें पता होना चाहिए कि ग्रुप के अंदर किसकी सबसे ज्यादा electronegativity होती है। तो electronegativity पहले पता होनी चाहिए क्या होती है। Electronegativity मतलब कि tendency to attract an electron, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की जो टेंडेंसी होती है वो उसको हम क्या कहते हैं, electronegativity कहते हैं। तो देखो जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाएंगे तो हमारा क्या होता है, एटॉमिक रेडिया इंक्रीज होगा। एटॉमिक रेडिया इंक्रीज होने के कारण हमारा जेड इफेक्टिव भी डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि जो अट्रैक्शन है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो न्यूक्लियस जो है इजीली अट्रैक्ट नहीं कर पाता। वेयर जब हम अलोंग द पीरियड देखें, अलोंग द पीरियड क्या होता है, एटॉमिक रेडिया क्या होता है हमारा, एटॉमिक रेडिया डिक्रीज हो जाता है अलोंग द पीरियड. डिक्रीज होने के कारण जेड इफेक्टिव इंक्रीज हो जाता है। Z attractive, Z effective increase होने के कारण अट्रैक्शन जो, जो होती है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में वो ज्यादा हो जाती है और इजीली वो अट्रैक्ट करता है। तो देखो इसमें से हमारा सबसे ज्यादा जो जेड इफेक्टिव होगा वो ऊपर वाले का होगा, कार्बन का, क्योंकि यहाँ पे एटॉमिक रेडियाई कम है और अट्रैक्शन जो है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में वो ज्यादा है। तो कार्बन का electronegativity सबसे ज्यादा हाई होगा। तो हमारा ऑप्शन फर्स्ट जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।